सो गाइस, तो आज की इस वीडियो में बताएंगे कि केचुआ में श्वसन कैसे होता है और कैसे नहीं होता है और किसके जरिए होता है, वो भी आपको इस वीडियो में पूरा के पूरा बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले केचुआ जो है ना, एक आपको जब बरसात आता है तो उसमें आपको दिखने को मिलते हैं, मिलते हैं। बरसात कहने का मतलब समझ रहे हैं, जब पानी उनी होते हैं ना तो उस समय आपको ये दिखने को ज़्यादा मिलते हैं। तो चलिए, तो जानना आज हम हमको है केचुए में श्वसन। तो देखो यार, केचुए में श्वसन उसका जो त्वचा समझ रहे, चमड़ी, चमड़ियों द्वारा होता है। हम ये कह सकते हैं कि उसका जो चमड़ी है ना, त्वचा, उसके जरिए होता है। लेकिन अगर परिभाषा से बात करी जाए तो देखिए आगे है, केचुआ का जो त्वचा है ना, पतली और नम होती है। केचुआ का जो त्वचा है क्या होता है, पतली और नम होती है। इनकी त्वचा, सॉरी आपको त्वचा नहीं बताया, त्वचा कहने का मतलब इसकी चमड़ी पतली और नम होती है, ठीक है। नम और पतली मतलब बहुत पतली होती है। और इनकी त्वचा से गैसों का आदान प्रदान आसानी से हो सकता है। इनकी जो चमड़ी है ना, इसके जरिए गैसों का आदान प्रदान। अब ये गैसों क्या है, लफड़ा, गैसों कहने का मतलब होता है हमारे वातावरण, समझ रहे हैं, आपके चारों तरफ जो है ना यार, वही तो है वातावरण जो नहीं दिख रहा है, ओके। वायुमंडल को बोलते हैं हम वातावरण, ओके। तो इनकी मतलब गैसों में उसमें उपस्थित है वातावरण में क्या, कार्बन डाई, ये सब क्या है, और कार्बन डाई, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब आपको गैस ही है, ओके। तो चलिए आगे हम आसानी से देखते हैं। और यह आसानी से अपनी पतली तथा नम त्वचा से ऑक्सीजन को अवशोषित कर लेता है। जी हाँ दोस्तों, ये जो आपको केंचुआ का चित्र दिख रहा है, इसका जो यहाँ है ना, ये वाला इधर, ये जो यहाँ लाल दिख रहा है, ये यहाँ से ये जो ऑक्सीजन लेती है, ये जो क्या है, केचुआ जो है यहाँ से ऑक्सीजन लेती है, यहाँ से क्या करती है, ये ऑक्सीजन लेती है और इधर से ये छोड़ देती है कार्बन डाइऑक्साइड, समझे। तो ये चमड़ी से ऑक्सीजन लेती है, समझे, और फिर चमड़ी से भी क्या कर देती है, छोड़ देती है, ओके। और यह श्वसन के बाद आगे है, श्वसन के बाद कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में छोड़ता है, ओके। आपको पहले ही बता दिए कि ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, छोड़ती है, ओके। और इस प्रकार केचुए में श्वसन की क्रिया अपनी त्वचा द्वारा ये करते हैं, ओके। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी, समझें। तो आप समझ गए होंगे कि केचुए में श्वसन कैसे होता है। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में जो घंटी है ना, ऑल पे प्रेस कर लो। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।